हाय फ्रेंड्स, मैं आपकी पूजा Pooja ki rasoighar में आपका स्वागत है। मैं आपके लिए बहुत ही आज कमाल के टिप्स लेके आई हूँ। इस तरह से चश्मा के डिब्बे सब पड़े रहते हैं, टूटा हुआ चश्मा पड़ा रहता है, इसे कैसे आप दोबारा यूज़ कर सकते हैं और दवाई के जो खाली रैपर है उसे आप फेंके नहीं, उसे कैसे यूज़ करना है मैं ये वीडियो में बताने वाली हूँ। वीडियो पूरा देखें बिना स्किप किए, बहुत ही अच्छी अच्छी टिप्स है, आपको बहुत ही पसंद आने वाली है। मेकअप का सामान का क्या करना और समय और पैसे कैसे बचाने हैं, या पूरा वीडियो में है, आपको बहुत ही पसंद आएगा। वीडियो जरा सा भी अच्छा लगे तो अपने फैमिली दोस्तों में ज़्यादा से शेयर करें ताकि सभी को हेल्प मिल सके। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आप देख सकते हैं मैंने दवाई का रैपर लिया है। रैपर सभी कोई फेंक देता है, इसे यूज़ नहीं करता है, लेकिन मैं आपको बहुत ही कमाल का यूज़ बताने वाली हूँ। आज से पहले आपको किसी ने नहीं बताया होगा। आप देख सकते हैं मैंने खाली रैपर लिया है और जब कैंची की आपकी धार ख़त्म हो जाए तो आप इस तरह से जब काटेंगे तो आपके दो फायदे होंगे। पहला, कैंची में धार हो जाएगा और जो कटा हुआ है दवाई का रैपर उसे आप कैसे यूज़ करें यह अभी मैं बताने वाली हूँ, क्योंकि इसमें फॉइल पेपर होता है, यह बहुत ही यूज़फुल होता है। इसे आप क्लीनिंग में इस्तेमाल कर सकते हैं। कैसे इस्तेमाल करना है मैं बता रही हूँ। देखिए इसमें कैंची में धार भी होती जा रही है और यह कटता जा रहा है। जब कैंची की धार ख़त्म हो जाए, ख़राब रैपर आपके पास हो तो इस तरह से आप कर सकते हैं, लेकिन मुलायम वाला होना चाहिए। जैसे इस तरह से है, मुलायम से कट जाता है, कड़ा वाला नहीं होना चाहिए। सभी टिप्स से आपके ढेरों पैसे बचने वाले हैं। आपने देखा मैंने रैपर से धार कर लिया है, धार हो चुकी है कैंची में, क्योंकि हम मार्केट जाते हैं और पैसे खर्च करते हैं तब कैंची में धार होती। घर बैठे कबाड़ से जुगाड़ हो गया। और ये कटा हुआ है, इसे भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। कैंची में धार तो हो चुका है और जो बचा हुआ है वह भी काम पूरा कर लेते हैं। देखिए जब ग्राइंडर में मसाला पीसते हैं तो वह नीचे पीला पड़ने लगता है और ग्राइंडर की धार भी कम हो जाती है। जब आप ये दवाई का रैपर छोटा-छोटा काट के और इसमें आप डाल देंगे और फिर थोड़ा सा पानी डाल के चला देंगे तो धार भी हो जाएगी और ग्राइंडर भी आपका साफ़ हो जाएगा। जो पीलापन है, बदबू है, वह भी सब ख़त्म हो जाती है। यह दूसरी टिप्स है। चलिए अब तीसरी टिप्स देख लेते हैं, पायल को लेके है। पायल आप देख सकते हैं कितना गंदा हुआ है, क्योंकि हम सभी पायल पहनते हैं और गंदा हो जाता है। और जो कटा हुआ दवाई का रैपर है इसी में पायल डाल देना है। अब इसमें डालना है डिटर्जेंट। एक चम्मच आप डिटर्जेंट डाल दें, जो कपड़ा धोने वाला सर्फ होता है वही है। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को Subscribe करना बिल्कुल ना भूलें। आप देख सकते हैं पायल साफ़ करने के लिए घर के ही सामान से पायल साफ़ हो रहा है, आपको सोनार को वहाँ नहीं जाना पड़ेगा। आधा चम्मच मैंने नमक डाला है, नमक से अच्छी क्लीनिंग होती है और बहुत ही आसानी से पायल एकदम साफ़ हो जाती है। अब इसमें डालना है पानी। आपके समय और पैसे दोनों बचने वाले हैं।
आखिर।
दवाई का रैपर आप फेंक देते हैं और डिटर्जेंट सभी के घर में होता है और नमक सभी के घर में होता है। आप इस तरह से देखिए चला लीजिए, सारी गंदगी धीरे धीरे निकलने लगी है। अभी इसे मैंने गैस पे चढ़ाया नहीं है। अब चलते हैं किचन में। देखिए मैंने गैस पे इसे चढ़ा दिया है।
यह धीरे धीरे खोलेगा और सारी गंदगी निकाल देगा। पायल एकदम नए जैसा एकदम चमकता हुआ निकलेगा। आपको मेहनत नहीं करना पड़ेगा, ना इसे रगड़ना है ना घिसना है। आप देखिए एकदम गंदा पानी होने लगा है और पायल साफ होने लगी है। इस तरह से आप आसानी से अपने घर में पायल साफ कर सकते हैं। देखिए मैंने अभी ही डाला है, अभी यह खौला भी नहीं है और देखिए पायल साफ होने लगी है। चांदी की पायल हो, बिछिया हो, कुछ भी आप चांदी का सामान इस तरह से डाल के साफ कर सकते हैं। क्योंकि हम दवाई का रैपर फेंक देते हैं कबाड़ समझ के, उसे फेंकिए नहीं। इस तरह से आप इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको यह वीडियो ज़रा से भी अच्छा लगे तो अपने फैमिली दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी को हेल्प मिल सके। देखिए ये उबल रहा है तो देखिए कितना गंदगी साथ ऊपर लेके आ रहा है। इसी तरह सारा गंदगी साफ हो जाएगा, आपको रगड़ना नहीं पड़ेगा। देखिए अब मैंने गैस बंद कर दी है, इसे थोड़ा ठंडा होने देते हैं। देखिए पायल एकदम साफ़ हो चुकी है, क्योंकि अक्सर हम पायल पहनते हैं डेली में, पायल गंदी हो जाती है और मार्केट ले जाते हैं सुनार वहाँ तो सुनार झाल लेते हैं। इसे आप घर में आसानी से साफ़ कर सकते हैं। आप देख सकते हैं एकदम नए जैसे हो गई है, पहले कितनी गंदी थी। अभी मैंने ना रगड़ा है इसे ना धोया है, सिर्फ पानी में से निकाला है। पानी गंदा हो चुका है लेकिन पायल साफ़ हो। अब इसे आप पानी से धो दीजिए और पायल साफ़ हो चुकी, आप पहन सकते हैं। चलिए अगली टिप्स देख लेते हैं, आलू को लेके है। जब हम कुकर में आलू उबालते हैं तो कुकर काला पड़ जाता है। काला पड़ जाता है तो इसे मांजने में हमें बहुत दिक्कत होती है, वह छूटता ही नहीं है। ऐसा क्या करें कि काला ना हो। देखिए जब आप आलू उबालें तो नींबू इसमें डाल दें। नींबू डालने से यह होता है कि कुकर काला नहीं होता है और मांजने में भी आसानी रहती है। आलू आप चाहे जितना उबालें कुकर एकदम साफ रहेगा, क्योंकि यह खट्टा होता है। दो फायदे होंगे, कुकर तो ख़राब होगा ही नहीं और आलू भी खट्टे हो जाएंगे। खट्टे आलू सभी को पसंद होते हैं, खटाई डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप मेरा वीडियो किस देश, किस प्रदेश और किस सिटी से देख रहे हैं कमेंट में ज़रूर बताएं, ताकि मुझे पता चल सके कि मेरा वीडियो कहां-कहां देखा जा रहा है। अब इसमें ढक्कन लगा देंगे, आलू जैसे उबालते हैं। देखिए आलू उबल चुका है, आप देख सकते हैं कुकर एकदम काला नहीं पड़ा है। मैं आपको सामने ही दिखा रही हूँ, एकदम कमाल की टिप्स है, आपको बहुत ही पसंद आएगी। देखिए मैंने आलू पलट लिया है और कुकर इसी तरह चमक रहा है। देखिए आलू भी उबल चुके हैं और कुकर भी साफ है। छोटी सी टिप्स है लेकिन आपके बहुत ही काम आने वाली है। कमेंट में ज़रूर बताएं यह टिप्स आपको कैसी लगी। चलिए अगली टिप्स देख लेते हैं जो आज का टॉपिक है, खाली चश्मा के डिब्बे आप कैसे इस्तेमाल करें। ढेर सारे चश्मे के डिब्बे होते हैं, क्योंकि आजकल सभी की, छोटा हो या बड़ा हो, सभी की आँख कमज़ोर है, सभी की आंखों में चश्मा लगा हुआ है। तो ढेर सारे चश्मे के डिब्बे, टूटा हुआ चश्मा घर में पड़ा रहता है। इसे आप दोबारा कैसे यूज़ करें, बहुत ही कमाल की टिप्स है, आपको बहुत ही पसंद आने वाली है। देखिए मैंने तीन डिब्बा ले रखा है, तीन चार डिब्बा सभी के घर में पड़े होते हैं इस तरह के खाली। इसे आप कैसे यूज़ करें, आप पूरा वीडियो देखें, आपको बहुत ही पसंद आएगा। किसी भी तरह के खाली डिब्बे आप इस्तेमाल कर सकते हैं, इस तरह का हो या किसी भी तरह का चश्मा का डिब्बा हो।
लेडीज़ कहीं भी जाती हैं तो उनको मेकअप का सामान ज़रूरी रहता है, लेकिन हम जब पर्स में रखते हैं इस तरह से, देखिए इस तरह से सभी लेडीज़ पर्स में रखती हैं मेकअप का सामान, थोड़ा या ज़्यादा सिंदूर और लिपस्टिक तो बहुत ज़रूरी है, लेकिन यह लिक्विड वाला होता है तो गिर ही जाता है और बैग भी ख़राब हो जाता है। आप देख सकते हैं मैंने सारा मेकअप का सामान, काजल, नखूनी, लिपस्टिक, सिंदूर सभी डाल रखा है। इस तरह से सभी लेडीज़ डालती हैं, लेकिन जो लिक्विड वाला होता है गिर जाता है, बैग ख़राब हो जाता है या कुछ आपको खोजना रहता है तब आपको दिक्कत होती है। मैं आपको ऐसी कमाल की टिप्स बता रही हूँ, आपको दिक्कत नहीं होगी। देखिए जो लिक्विड वाला सामान है, छोटा-छोटा मेकअप का सामान है, आप बहुत ही आसानी से रख सकते हैं। देखिए मैंने सारा इसमें चश्मे के डिब्बे में रख दिया है। इस तरह से ये भी आप रख सकते हैं, इसमें काफ़ी जगह होती है। आप देख सकते हैं लिपस्टिक हो, सिंदूर हो या नखूनी, सब मैंने इसमें पैक कर लिया है। जो मेन मेन मेकअप का सामान है, देखिए कितनी आसानी से इसमें आ गया है। अब बहुत ही आसानी से आप बैग में रख भी सकते हैं। देखिए जब बैग में आप इस तरह से रखेंगे तो आपको सामान भी खोजना नहीं पड़ेगा और बहुत ही आसानी से इस तरह से मेकअप का सामान आप निकाल भी लेंगे और कुछ गिरेगा भी नहीं, बैग भी साफ रहेगा। क्योंकि मेकअप का सामान रहता है उसमें घर की चाबी भी रहती है, हम कुछ भी निकालते हैं तो कुछ भी निकलता है, कुछ निकालो तो कुछ निकलने लगता है। इस तरह से एकदम सेफ रहेगा आपका मेकअप का सामान। और टूटे चश्मे को आप कैसे यूज़ करें दोबारा, बहुत ही कमाल की टिप्स है, मैं आपको आगे बताती हूँ। आजकल हर घर में चश्मा ही रहता है, छोटे बच्चों का हो या बड़े का हो, हर तरह का धूप का चश्मा, किसी तरह का भी चश्मा इधर उधर पड़ा रहता है। जो आपको यूज़ ना करना हो, टूटा हो, जिसे आप यूज़ नहीं करते हैं, उसे आप दोबारा यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही कमाल की टिप्स है, आपको बहुत ही पसंद आएगी। आपको लेना है डबल टेप, छोटा वाला हो या बड़ा वाला हो, जो आपके पास हो चिपकाने के लिए आप ले सकते हैं। देखिए इसे मैं काट लेती हूँ इस तरह से, छोटा-छोटा आपको काट लेना है, जितना बड़ा चश्मा हो उस हिसाब से काटना है। देखिए मैंने काट लिया, इसे इस तरह से चिपकाएंगे। देखिए आगे चश्मे में मैं चिपका दे रही हूँ। डबल टेप ही लीजिएगा, उससे आसानी रहती है चिपकने में। देखिए इस तरह से आपको चिपका देना है। चलिए मैं दिखाती हूँ इसका क्या करना है। देखिए इस तरह से इसको हैंगर की तरह टांगना है। पहले ये टेप निकाल लेते हैं। देखिए इस तरह से टेप अच्छा वाला लीजिएगा ताकि चिपक जाए, या अच्छा वाला गम लीजिएगा चिपकाने वाला यानी गोंद, उससे अच्छे से चिपक जाए। जब यह चिपक जाएगा एक बार अच्छे से तो यह बिल्कुल नहीं निकलेगा। देखिए मैंने दबा के इसे चिपकाना शुरू कर दिया है। इसे मजबूती से लगा देना है ताकि यह निकले नहीं। आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है। कहीं भी आप टांग सकते हैं, किचन में या छोटी मोटी चीज़ इस तरह से आप टांग सकते हैं। बहुत ही आसानी से टंग जाता है, देखने में भी अच्छा लगता है। इन सभी टिप्स में आपको कौन सी टिप्स पसंद आई कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा फैमिली दोस्तों में शेयर करें ताकि सभी को हेल्प मिल सके। हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, मेरा चैनल देखते रहें। बाय।